तो महीं इंदौर के टैनिस क्लब में प्रोदेश के पहले टैनिस लीग का शनिवार को शुभारम भुआ लीग के शुभारम की मौकी पर प्रमुक्स अचीव स्मता भारदवाच टैनिस क्लब के आप देक्श अनल दूपर भी मौझूद रहे लीग के तहत अंदौर के साथ साथ बोपार और गॉलियर में भी मैच आयोधित किया जाएंगे और लीग का फाइनल अंदौर में खेला जाएगा लीग के लिए 120 खिलाडियों की आठ टीमें बनाई जाएंगी और फिर टीमों को आॉक्शन किया जाएगा लीग में अंपी के कई जिले के हसा लेंगे आउक्शन करके 15-15 खिलाड़ी इन में लेंगे और ये एक तक्रीबन इसमें 13 इविंट खेले जा रहे हैं ये एक बहुत ही अच्छा प्रयास है क्योंकि पहली बार प्रदेश में एंपी टेनिस लीग की शुरुवात हो रही है और सिर्फ इंदौर में ही नहीं भोपाल में भी होगा जबलपूर में होगा अन्य शहर से बच्चे आए हैं आज यहां रतलाम से आए हैं तो हर छोटे शहर में टेनिस खेलने वाले सारे बच्चों को एक नया प्लाटफॉर्म मिल रहा है खेलने के लिए और हम चाहते हैं कि मध्यप्रदेश के खिलाडी ना सिर्फ राष्ट्रिया बलकि अंतराष्ट्रिय स्तर पे जाएं और यह सारी सुविधाई यहां पे उपलब्ध हैं तो वाकी प्रशंसनिय प्रयास है यह MP Tennis League यह पहली बार है कि मध्यप्रदेश में एक ग्रूप ने एक अच्छा काम करने का यह अपने ऊपर नई ववस्ताओं के साथ चलू करने की कोशिश की है MP Tennis Association इसका पूरा सपोर्ट करता है यह लीक जिसे अलग-अलग जगाओं में होगी इंदोर, भुपाल और गॉलियर में इससे बद फाइनल्स फिर से इंदोर में होंगे यह पूरे देश में अपनी तरह का यह पहला प्रयास है यह टोर्णामेंट मध्यप्रदेश Tennis League के नाम से हो रहा है और इस लीग के पहले चार सेलेक्शन टोर्णामेंट हो रहे हैं का नाम हमने क्वालिफाइंग लेग रखा है और यह मध्यपरदेश Tennis League मध्यपरदेश Tennis Association से माननेता प्राप्त है मैं अपना बैस दोंगी मिन्स जो अपन को हमेशा करना चाहिए क्या लग रहा है किसको चलेंजिंग मांग रहे हैं मैं उसको चलेंजिंग मांगी हूँ मिन्स अपन को दूसरों के साथ कंपेर ने करना चाहिए अपन अपना बैस दो यह टूर्णामेंट एक बहुत ही नए तरह का और बहुत ही अच्छा टूर्णामेंट है और इस टूर्णामेंट को लेकर हम सभी काफी एक्साइटेड है और इस तरह के टूर्णामेंट आगे होते रहने चाहिए यह इस टूर्णामेंट से इन प्लेयर्स का बहुत ज़्यादा भला होने वाला है कई तरह के प्लेयर्स को नए तरह के गेम समझ में आएंगे और ओवराल इस तरह के टूर्नमेंट्स होते रहना चाहिए बहुता